ओम शान्ति, मुर्लिय दिनांका, हदिनेलु, मूरु, यर्ड साविदा, इपत्यर्डु, मीठे बच्चे, तुम्हे भक्ती की रोचक बातों के बजाए, रुहानी बाते, सब को सुनानी है, रावन राज्यसे, मुक्त करने की सेवा करनी, मदुर मक्कले, नीव, भक्तीय रोचका मातों कड़ना, हेलुवदर बदलागी, आत्मी का ज्यानदा मातों कड़ना, यल्लरीगू तिलिसिरी, रावन राज्यदीन्दा, यल्लरन्नू मुक्त माडुव, सेवे यल्ली तुड़ुग्रे, प्रश्ण, सेवा में सफलता प्राप्त करने के लिए, मुख्य कौनसा गुण चाहि, सेवे यल्ली, सफलतेय प्राप्ती गागी, मुख्य याव गुणा बेकु, उत्र, निरहं कारिता का गुण चाहि, महावीर के लिए भी दिखाते है, जहां भी सत्संग होता था, वहाँ जुत्तियों में जाकर बैठता था, क्योंकि उसमें देह अभीमान नहीं था, परन्तु इसमें बहादुरी चाहि, सेवेल्ली सफलते गागी, याव मुख्य गुणा बेकु, उत्तर, निर्हंकारी गुणा बेकु, आंजनेन बग्ये हेलतरे, यल्लेल्ली रामन बग्ये सत्संगा नडितित्तो, अल्लल्ली होगी अवनु, पादरक्षेगड हत्तिरा, कुत्कोडतित्दा, अंदरे अवनली देह अभीमाना इरलिल्ला इंबुदन्नो, अल्ली तोर सिदरे, आदरे, आरी तियली गुप्त वेशदली होगी, सेवे माडलू दैर्य बेकु, इसमें बहादुरी चाहिए, तुम कोई भी ड्रेस पहिन कर, उन सत्संगों में जाकर, सुन्सक्ते हो, फिर गुप्त वेशमें जाकर, उनकी सेवा करनी चाहिए, नियु मक्कलू, गुप्त वेशदल्ली होगी, वेशा बदलाईसि कोंडु होगी, बक्ती मार्गदा सत्संगगळल्ली ये नडित देयंता, केडबाउद, नंतर अदर आधार दिंदा, गुप्त वेशदल्ली ये होगी, आभक्तर सेवे माडबेकों, गीत ओम नमाह शिवाय, यह हुई उन्चे ते उन्चे भगवान की महिमा, इश्वर कहो, परमात्मा कहो, सिर्फ इश्वर वा भगवान कहने से, पिता नहीं समझा जात, इसलिए परमपिता परमात्मा कहना चाई, ओम नमह शिवाय इम्ब महिमे, स्रेष्ठाती स्रेष्ठा, उन्नताती उन्नता, भगवन्ता अथवा परमात्मना महिमे आगिदे, इश्वरा भगवन्ता परमात्मा अन्ता हेळि दरे, अवनु नमगे तंदे अन्नोदो, अल्ली अर्था अगो दिल, अदक्कागी, परमात्मन बग्ये हेळु वाग, परमपिता परमात्मा अन्ता हेळ बेकु, अवनु इस मनुष्य स्रुष्टी का रचैता हे, उन्चे ते उन्चा बाप, क्या अकर कहते। अवनु इडि मानव स्रुष्टी गे रचैता, मानव स्रुष्टी एले इरुवन्ता सर्वा अत्मरी गूतंदे। आ तंदे बंदो, येन हेळ तरे कहते हे, पतीत मनुष्य मुझे बुलाते हे की, आकर हमको पावन बनाओ। पावन माना पवित्र, पतीत पावन भगवान को ही कहा जाता है, बरोबर वह आता जरूर है, भक्ती मार्ग में भगवान को याद करते हे, तो वह आता भी जरूर है, परन्तु वह आयेगा तब, जब भक्तों को भक्ती का फल देना हो। आतंदे हेड़ती दरे यल्ल मनुष्यरू ननेगे करी तरे हे परमात्मा बंदू नमगे पावना माडू अंत केड़को तरे पतितरन्ना पावना माडूनो आ परमात्मा ओबने अवनो अवश्चवागी इस्रुष्टीगे बर्तने यावागा अंतरे भक्तरीगे भक्तिया फला कोडू वसमय बंदागा अवनू इस्रुष्टीगे बर्तने फल देना अर्थात वर्सा देन उसके लिए बहूत सहज एक सेकेंड में जीवन मुप्ती दे सकते बक्तिया फला कोडू दू अंदरे तंदे आगी मक्कडीगे आस्ति कोडू आस्ति कोडूव कलसा बाला सहज आवनी गे आदरे पड़कोडू कलसा इनी देला अधू मक्कडीगे बाला कष्टा कहते एक सेकेंड में जीवन मुक्ती जनक को सेकेंड में जीवन मुक्ती मिली नाम एक का गाया हुआ है सेकेंड में जीवन मुक्ती अर्थाद सुख शान्ती मिली मनुष्य कहते शान्ती सुख और बड़ी आयू चाही उब्ब जनक राजनीगे खशन दल्ली जीवन मुक्ती सिक्कितू अन्ता गायनाईद आदरे बाबहड तरे केवला उब्ब नीगे मात्र सिगो दिल्ला युग दल्ली खशन दल्ली जीवन मुक्तिया प्राप्तियाक जीवन मुक्ती अंद्रेने सुखा शान्ती मत्तु दुड़्ड आयुष्य चोटे पद में कोई मरता है तो कहते हैं अकाले मुरुत्यों आगया पूरी आयों नहीं बिताई अब बाप जो कुछ करके गए है उनका ही गायन है सकेंड में जीवन मुक्ति तो जरूर पहले जीवन बंधन में होगा यारादरू चिक्कवैसी नल्ली देह बिट्रे अवना आविश्य अवनु पूर्ण वागी बदक्लिल्ला अकालिक वागी देह बिट्टा आन्ता जनहेल तरे आदरे बाबा नमगे अमरत्वद वर्धान कोड़तरे चण दल्ली जीवन मुक्ति कोड़तरे अदरबग्यने गाय नही देह यल्लरू जीवना मुक्ति यन्ना केडता इदारे अन्ध मेले यल्लरू ईगा जीवना बंधन दली इदारे अन्ता अर्था अग्थ देह जीवना बंधन कलियुके अंत्य और जीवन मुक्त सत्य युग के आदी को कहा जाता है। जीवना बंधना अंद्रे कली युगदा अंत्या, जीवना मुक्ती अंद्रे सत्य युगदा आधी, कहते जनक मिसल घर ग्रहस्त में रहकर जीवन मुक्ती को पाई, हेल तरे, जनक राजन समाना मनेली ये इद्दो, नेव जीवना मुक्ती अंद्रे पडिरी, बाब समझाते हैं, अक्षर ही दो है, राजयोग और न्यान, भारत का प्राचीन राजयोग तो मशूरे, बाबहड तरे, मनेली इद्दो कोंडे, ग्रहस्त व्यवार दल्ली इद्दो कोंडे, जीवना मुक्ती अंद्रे पडिरी, इली एरडे एरडो शब्दगड़ना बाबहड तरे, वंदु राजयोग इन्नोंदो ज्यान, भारत का प्राचीन राजयोग तो मशूरे, प्राची प्राचीना राजयोगा बहाला प्रसिद्धा आगी दे। प्राचीना अंद्रे याव समय द योगा। मनुष्य कहते कल्पकी आयू लाखो वर्ष। भारत का प्राचीना ज्यान योगतो सब चाहते जिससे भारत स्वर्ग बनता है। अब तो भारत बहोत दुख्यी पहले सूर्य वंशी राज्य था। प्राचीना अंद्रे लक्षांतर वर्षगड हिंदी नदू वंता जन तिल्कोंडी दर। आदरे बाबहन तरे प्राचीना योगा अंद्रे ऐदु साविर वर्षगड हिंदे संगम युगदल्लीने परमात्म बंदू इराज्य योगा मत्तु ध्यानदा शिक्षण कुड़ तरे। इ योगा मत्तु ध्यानदिन्दा भारता स्वर्गा अग्त दे। मुदलू भारता स्वर्गा अगितु अल्ली तुखदा है सरे इरलेल इगा भारता बहडा दुख्षी आगि दे। अब नहीं है सुख फिर उनको याद करते की राज्य योगा और ज्यान किसने दिया था। यह नहीं जानते। नहीं तो बाप से वर्षा लेने में बच्चों को कोई भी तकलिफ नहीं। बाप का बने तो वर्षे के लायक बने फिर भी माता पीता टीचर की शिक्षा मिलनी होती। मुक्ती का भी वर्षा चाहिए इसलिए गुरु करते हैं। परंतु जीवन मुक्ती तो कभी कोई दे नहीं सकता। जब जीवन बंधन का अंत्य हो जीवन मुक्ती की आधी हो तभी फिर जीवन मुक्ती देने वाला आएगा। तंदेना यल्लरूनेंट माड़तरे। आधरे तंदे कोडवा आस्तिया उदू अंता जनरीगे गुत्तिल। केलवरू मुक्तीया आस्तिनू सहा केल्डतरे। मुक्ती गागी गुरुगड हत्तिरा होकतरे। आधरे बावहेडतरे। मुक्ती गे होगुव समया बरुतनका यारू यारिगू मुक्ती कोडो दिल्ला। मुक्ती जीवन मुक्तिया दाता परमात्मा उब्बने आगितरे। अधन्ना कोडोदकागी आवनु बरुवदू नाविल्लरू जीवना बंधन दल्ली इदाग। मनुष्योंने सिर्फ सुना की सेकेंड में जीवन मुक्ती। अत्वा सेकेंड में राम राज्य पतीच से पावन बनना परंथू कैसे सो नहीं जान्ते। जनकेली दरे। खणदल्ली जनकराजनेगे जीवना मुक्ती सिक्तू। खणदल्ली राम राज्य दा स्तापने आईतू अन्त। पतीतरेल्लरू पावन आदरू अन्त। आदरेहेगे यारिंदा अन्नोदो नहीं जान्ते। तुम आत्माउंसे बात करते हैं। बाप यह रूहानी शिक्षा जो सुप्रीम रूह देते। वहातो सब मनुषही शास्त्र आदी पड़ते हैं। कहते हैं फलाने महात्माने यह ज्यान्ती हैं। बाबा आत्मर जतेगे माताड तरे। आत्मीक शिक्षण कुडते। हुरगीन सचंग गळल्ली देह धारी गळु शास्त्र गळन्ना ओदी हेलतरे। हेलतरे इन्ता महात्मरों इन्ता गुरुगळों नमगे ज्यान हेलती दरे यहां प्राचीन राजेय। ज्यान जो परमात्माने दियाथा पांच जार वर्ष पहले। जिस्से तुम देवता बने थे। अब प्रायलोप हो गयाए। अगर प्रायलोप नहो तो सुनावे कैसे। आदरे इसत्संगदल्ली प्रायलोप आगिरो वन्ताह राजयोगा मत्तो ध्यानद शिक्षण पुनहा तंदे बंदो उड़ताईद। वन्दुवेले इद्ञान प्रायलोप आगिर लिला अंद्रे मत्ते संगम युगदल्ली परमात्मनिगे याव केलसनो उडितिर लिला। मनुष्य पतीत न बने तो पतीत पावन बाप कैसे आई? पतीत बनने में चौरासी जनम लेने पड़ते हैं। इसका भी सारा विस्तार बाप समझाते, वर्न भी समझाते, ब्रह्मा चाहिए तो ब्रह्मा का बाप भी चाहिए। ब्रह्मा विष्णु शंकरिन तीनों का बाप शिवहे अब ब्रह्मा द्वारा बैट प्राचीन ज्ञान देते जिस्से विष्णु पुरीके मालिक बने पतिता अत्मरु हेगे पावनाक्तरे, पावनरु मत्ते यंबत नाकु जन्मगळली, हेगे बरतारे अन्नो धर बग्ये, बाबने बंदु सविस्तार वागी तिलिसी कोडतर, वर्णगल बग्ये नू तिलिस्तर, इल्ली ब्रह्मा बाबा मुख्य वागी बेगु आगादरे आ ब्रह्म्हनीगे रच्चने माडोरूबे ब्रह्म्हना तंदे यारू ब्रह्म्हना तंदे शिव परमात्मा अगिदर ब्रह्म्हा विष्णू शंकरर मूलका स्तापने पालने विनाशधा कर्तव्यगणना आ परमात्मने माडस्तने अब ब्रह्म्हा द्वारा बैट प्राचीन ध्यान देते जिससे विश्णु पुरी के मालिक बनेक और ब्राम्हन सो देवता बन जाते ब्राम्हन धर्मवाले मनुष्य से तुम्सो देवता धर्मवाले बन रहे तो पहले प्रजापिता ब्रम्हा चाहिए कृष्ण को तो प्रजापिता नहीं कह सकते यह तो सब उल्टी बाते बना दी है परमात्मा बंदो ब्राम्हन मूलका मोदलो ब्राम्हन धर्मवन्न स्थापने माड़ आ ब्राम्हनरे देवते गड़ाक्तर इब्राम्हन रन्ना रचने माडली के प्रजापिता ब्रम्हा बेक। स्री कृष्णनी गे प्रजापिता अंता हेडली के आगो दिला। आदरे भक्ती मार्गदरली कृष्णन बगे अनेक उल्टा पल्टा मातुगणना बर्दी दरे। कृष्णको इतनी रानिया इतने बच्चे थे। यह हे भूल वास्तो में बच्चे हे ब्रम्हा को नकी कृष्णको। ब्रम्हा ही कृष्ण बन्ती। कृष्णन निगे अधिनार साविरदा नूरा इंकुर रानियरी दरु अवरी इंदा यशिष्टो जना मकला घी दरु अंता बर्दी दरे। वास्तवी कवागी कृष्णनीगे अश्टंदु जना राणियरू इरोधिला मकडू इरोधिला। संगम युगदल्ली ब्रम्हा तंदेगे राशी राशी मकडी दरे। युरेल्लरू मुखसंजातरू बस एक जनम की उतल पाथलने मनुष्यों को मुँझा दिया है। आदरे इब्रम्हा बाबने भविश्यदा जनमदल्ली स्री कृष्णा आगुवा कारणा ब्रम्हान महिमेगणना कृष्णनीगे जोडसी दरे। वंदे जनमदा व्यत्यास दीन्द यिष्टंदो उल्टा पल्टा विचारगणना बर्दिटि दरे। गीता का भगवान कृष्णको कह शिवको उडा दिया। सब कहते ब्रम्हा को तीन मुखते। कितने मुझजगै गीतेय बगवान्तनों परमात्मा शिवांता हेळो दर बदलागी बगवान्ता स्री क्रिष्णांता हेळी बिट। गीतेय बगवान्ता क्रिष्णां थेळी शिवना हेसरन्ने हारिसी बिट। यल्लरु हेळतरे ब्रम्हनीगे मूरु तलेगळु इद्ध उवान्ता। इस्टोंदो गोंदलमया माडी इटिदर। शिव रचेता को गुम कर दिया। रचता आकर बताते कीमे कैसे देवता धर्मकी रचना करता। वास्तविकवागी त्रिमूर्ती शिवागी दने विनहां। ब्रम्हाल आदरे ब्रम्हनीगे मूरु तलेगळन्ना याके तोर सीद्रों। अंदरे निराकार शिव परमात्म। त्रिमूर्ती शिवा ब्रम्हन देह दल्ली बंदू मूरु करत्तवियगळन्ना माड्तनी। अदकागी ब्रम्हनीगे मूरु तलेगळन्ना तोर सीदरे। ऐसे नहीं परमात्मा सुरुष्टी कैसे रचते हैं। बुलाते हैं पती तपावन आकर पती तो उनको पावन बना। दुनिया को यह मालूम नहीं कि इस समय रावन का राज्य चल रहा है। रावन की बड़ी-बड़ी कथाई बैट सुनाते इसको कहा जाता है भक्ती की रोचक बाते और यह है रूहानी बाते। पतीत पावना बा अंता करीतरे आदरे आवनु बंदु हेगे पतीतरना पावना माडतने अन्नुदो भक्तरीगे गुतिल्ला। इदु रावन राज्या आगी दे। रावनना बग्ये अनेक कथेगळना बरदू जनरीगे विवरने माडि रोचक वागी आ कथेगळना हेळतरे। बा बहेड तरे नीवु भक्तिया रोचका मातोगळना बिट्टो न्यानदा आत्मिका मातोगळना जनरीगे तिलिसी। इससमय सब सीताय अत्वा भक्तिया रावन की कैद में आउरावन राज्या में बहोत दुख्य इसमय दल्ले यल्ला सीतेर। अंद्रे भक्ति माडु अंथवरू रावणना जेलिनली दरे। रावण राज्य दल्ली बाहला दुख्य आगी दरे। अब सबको रावण राज्य से मुक्त कराना है। अब बाप आया है। कहते बच्चे तुम्हारे चौरासी जनम अब पूरे हुई। परमात्म बंदो रावण राज्य दीन्दा यल्ल रन्नो मुक्त माड़तने। एड़तने इग यम्बत नाल को जन्म गळा चक्रा मुगीत। अब वापिस चलना है। मुझे ही बुलाते थे दुख हरता सुख करता आओ। येगा वापस होगा बेकाज। नन्ने नीव करिता इदरे हे दुख हरता सुख करता बान थे। यह मेरा ही नाम है। कल युग में है अपार दुख सत्युग में है अपार सुख। दुख हरता सुख करता आओ दो नन्न दे मही में आगी दे हैसर आगी दे। कल युग दले अपार दुखाई दे सत्युग दले अपार सुखाई दे। तुमको सुख का वर्सा दिलाने अर्थ तुमें राजयो और न्यान सिखला रहा। यह पुरानी दुनिया विनाश हो जाएगी। मनुष्य तो विनाश से बहुत डरते, समझते हैं आपस में लड़े ही नहीं, तो शान्ती हो जाए। फिर इतने अनेक धर्मों में शान्ती कैसे होगी। बाब समझाते, यह इतने सब धर्म जो अब है, वह पहले नहीं थे। जब एक ही धर्म था, तब बरोबर सुख शान्ती का राज्य था। इहले प्रपंचा, मिनाश आगवी, जना, मिनाशक्के हेदर तरे, बाब हेड तरे, मिनाश आगदे विनहा, इह प्रपंच दल्ली सम्पूर्ण शान्ती बरोदीला। यलियवरेगे अनेक तेईदे, अनेक धर्म गडिवे, अलियवरेगे शान्ती बरोदीला। यवगा यल्लरू वंद आक्तरे, एक धर्मद स्तापने आक्त दे, आग मात्रा, सुखा, शान्ती राज्या बर्त दे। सब मांगते हें मन को शान्ती कैसे मिल। अरे, मन क्या चीज आए, पहले इनको सम्झो। इल्लरो मन सिगे शान्ती बेको अन्ता केड़तरे, आधरे मुदलो मन संद्रे ये नो अन्ता तिलको बेको। आत्मा में ही मन बुद्धी है, मनुष्य की जबान बोलती है, आंख देखती है, टोटल मिला कर कहते है, मनुष्य दुख्य है। आत्मा दल्लीने मनसू मत्तू बुद्धी इदे, मनुष्य बाई इन्दा माताड़तने, कड़ु गड़िन्दा नोडतने, एने आडीदरू, एने नोडीदरू, एने केलीदरूनू, इल्ली मनुष्य दुख्यागिदन। किसको समझाना बड़ा सहजे, बापको याद करो, वर्से को याद करो, यारीगे आगले सहजवागी तिड़िसरे, नोडीनिव एनू कष्टा पड़ोत बेकिल्ला, केवला उब्बतन देना नेनपमाडरी, आस्तियना नेनपमाड, फिर जाड़ोर ड्रामा की समझानी भी द पड़ेनी पड़े, नंतरा नियू कल्प व्रुक्षा मतो नाटकद बग्येनों सहा ज्यान तिल्सरे, जिसके लिए यह चित्र बने हुए, सिर्फ मनमना भव कहने के लिए चित्र की दरकार नहीं, चित्रों पर समझाने में घंटा लग जाता है, बावैड तरे, केवला मनमना भवदा द्न्यान हेलिके, हेच्चिना समया बेकिल्ला चित्रगडों बेकिल्ला, आदरे, सविस्तार वागी द्न्यान हेलिके, चित्रगडों बेकू, चित्रगड मूलका द्न्यान हेललिके, समयनों बेकात, प्राचीन राजयों भगवानने सिखलाय, और मिल गई फिर कोई मनुष्य तोड़े ही राजयोग सिखलाएंगे बाप और वर्से को याद करो तो ठीक है परन्तु या डीटेल जब तक किसको समझाए नहीं तब तक बुद्धी नहीं खुले बाभेड तरे तंदे मत तो आस्तियना नेनप माडरी यंता हेड़बे आदरे आ नेनपी गागी नाउं इतर विशय गड़ ध्याननों जनरी गे हेड़ बेकार संपूर्ण ध्याना तिल कोड़ दे विनहा योगा माडली को आगो तिला ज्यान दिन्दा बुद्धी या बीगा तरियल पड़त दे शृष्टी चक्र को समझाए जब कोई ड्रामा देखकर आ तो वह बुद्धी में आदी से अंत्य तक घूमता रहता है कहने में तो सिर्फ इतना आयेगा कि हम ड्रामा को देखकर आई तुम कहते हम इस ड्रामा को जानते बाबेण तरे यावदे वंदो नाट का अथवा सिनेमा नोडी बंदागा अधर कथेने तलेले सुथता इर्थ आगे इनाट कद विचारा तिल कोण मेले इनाट कद बग्यने नीव विचारा माडता इरवेको तंदे इंदा सुखशान्ती का वर्सा मिलता है फिर बुद्धी में चक्र भी है चौरासी का चक्र जरूर घड़ी घड़ी याद करना है यह ध्यान ब्राम्हनों को ही मिलता है जो फिर देवता बनते ब्रम्हा सो विष्णू फिर विष्णू सो ब्रम्हा तुम जो देवता थे पुनर जन्म लेते लेते फिर आकर ब्राम्हन बने हो बावेल तरे ब्राम्हनरीगे मात्र ये ज्ञानसिक्त दे इवरे मुंदे देवतिकुड आक्तरे इवंदो चक्करय निदे वर्णकर चक्करा आगागा नीउ नेनप माण्ता इरबे ब्रह्म्हासो विष्णू, विष्णूसो ब्रह्म्ह, हेग्याक्त रेयं तनू, नियू तिलकोबी, हदका बाप, सिर्फ उत्पत्ती पालना करते, मिनाश तो नहीं करेंग, मिनाश अर्था सारी पतित दुनियाही नरै, लवकीकत तन्दे, केवला मकलना, रचने माड़तरे, पालने माड़तर, आदरे मिनाश माड़ो दिल, पारलव की कतंदे, स्तापने पालने जतेगे, इहले प्रपंचवने मिनाश माड़तरे, सारे रावन राज्य का विनाश होना है, नहीं तो रामराज्य, कैसे हूँ, इड़ी रावन राज्यने, मिनाश आगबेको, इल्लदी दरे, रामराज्य बरुवदू हेगे, वहां कभी रावन को जलाते नहीं, बक्ती मार्ग की, कोई भी बात, ज्यान मार्ग में होती नहीं, सत्यत्रेता युगदल्ली यारू रावन नन्ना सुडो दिला, भक्तिय यावदे पद्धती रीती स्वर्गदल्ली इरो दिला, तुम वहां प्रालब्ध भोगते हो, वह है न्यान की प्रालब्ध, उनको कहेंगे, भक्ती की प्रालब्ध, अल्पकाल अक्षण भंगूर सुखे, सर्गद जीवन नहा, ज्यान दा प्रालब्ध आगिदे, अल्पकाल अक्षण भंगूर सुखा सिगुवदू, दौपर कलियुगद ले सिगुवद सुखा, भक्तिय प्रालब्ध आगिदे, पहले भक्ती अव्यभिचारी थी, फिर व्यभिचारी होते होते, बिल्कुल दुख्षी बन जाते है, मुदलो भक्ती अव्यभिचारी आगितु, निदान के वे भीचारी आक्ता आक्ता भक्तर हूँ दुख़्ी आक्तर है सद्गती दाता एक बाप है यह तो समझाना है कि बाप और वर्से को याद करू याद किया सर्ग की बादशाही मिली फिर नर्क में कैसे आई यह बाते भी बैठ समझाई जाती है तंदेना नेनप माड़ीदरे स्वर्गदा आस्थी सिक्तत नियुँ हिंदिन कल्पदली नेनपो माड़ीदरी आस्थीनों पड़कोंडीद स्वर्गदली इद्ध उरो मत्ते नर्कदली हेगे बंदीदिरी याके बंदीदिरी अंतनों तिडस्बी अब तुमको सारे सुरुष्टी चक्र के आदी मध्य अंत्यका पता पड़ गया है तो इस समय तुम त्रिकाल दर्शी बन रहे हो उनको तुम कहेंगे की देवत आये भी त्रिकाल दर्शी नहीं थे तो कहेंगे तब कौन थे क्योंकी संगम युगी ब्राम्हनों को कोई जानते नहीं बाबहेल तरे देवतेगळो त्रिकाल दर्शी आगिरो दिल्ला हागादरे यारु त्रिकाल दर्शी आगिर तरे संगम युगदा परमात्मन मकडू प्रजापिता ब्रह्मा मुखवं शावली ब्राम्भनरू त्रिकाल दर्शी आगिर्तरू दिखाते हैं जहां वे सत्संग होता था तो हनुमान जाकर जुत्तियों में बैठ जाता था अब यह बात महावीर के लिए क्यों कई क्योंकि तुम बच्चों में कोई देह अभिमान तो है नहीं समझो सत्संग में कोई ऐसी बात निकल पड़े तुम कह सकते हो प्राचीन राजयोग और ज्यान से सेकेंड में जीवन मुक्ती लेना है तो फलाने के पास जाओ बाबहेड तरे आंजनेया यल्लेली रामन सत्संगा नडितित्तो अललली होगियावनों कूडतित्दा आंता वंदु कते इदे आंजनेया निगे आके तोर सिद्रू बाबहेड तरे याव मकडलली धैर्या इर्तद्यारू आंजनेयन समान महावीरागीर तरे पुर्शार्थदल्ली अन्था मकडो मात्र गुप्त वेशदल्ली होगि बेरे सचंगदल्ली मातु केडु वाग मध्यदल्ली अवरू इमातन्नों सहा तिडिसी कोडतरे नोडी परमात्म बंदू सहज राजयोगा मत्तू ज्यानद शिक्षणा कोडती दने क्षणदल्ली जीवन मुक्ती बेकु अंदरे इन्था वंदु स्तडक्के होगिरी अन्ता गुप्त वेशदल्ली इरुवंता धैर्य इरुवंता सेवा धारिगडु मात्र इमातन्ना हेड़तरे अन्यर सत्संग दल्ली अलिय विशेगड़ना केड़ु वाग यलाद्र सल्पाव काश सिक्की बिट्रे इमाहावीर मक्कडु अवरीगे धैरे दिन्दा ध्यान हेड़तर समझाने वाला बहोत बहाद्दूर और निरहंकारी चाही अन्तहा स्तडगडल्ली होगी ज्याना हेड़ु वन्तो बहला बहद्दूर आगिरबेको निरहंकारी आगिरबेको जराभी देह अभीमान ना हो इतर सत्संग गडल्ली होगी ज्यान हेड़ु अन्तवरु अत्वा सेवे माडु अन्तवरुगे स्वल्पनू देह अभीमान इरबारदू कहां भी जाकर बैठे टाइम मिल जाये तो बोलना चाये आशत्संग दल्ली यल्ली जागा सिक्रुनो इवरु होगी खुतकोडबेको समया अवकाश सिक्कागा मा तडबी मजबूत होगा तो भाषण आदी करेगा की गुरुहस्त व्यवहार में रहते कैसे सेकेंड में जीवन मुक्ती मिल सकती याव मक्कडू शक्तिशाली आगिर तरे अवरू बाळ चन्नागी अल्ली भाषण माड़तर हेगे गुरुहस्त व्यवहार दल्ली इद्दू क्षण दल्ली जीवन मुक्ती यन्ना पडि बहुदू अन्नो दर बग्ये हेडि कोड़तर परमात माके सिवाय तो कोई देना सके या महावीरही समझा सकते शनदल्ली जीवन मुक्ती कोड़ो नो परमात मा उब्बने आगिदने विनहा आतंदेय विनहा बेरे आरू सहा शनदल्ली जीवन मुक्ती कोडो दिल्ला आन्ता हेडवेग इ मातन्ना हेडले के धैर्यशाली मककडू बेग सुनने लिये मना नहीं गुरहस्त व्यवहार में रहते तुम बच्चे बहोत सर्विस कर सकते नीवु गुप्त वेशदल्ली होगी भक्तर सचंग दल्ली ज्ञान हेळबेकाद्र मोदलु अवर मातुगण नाम केळबेकाद केळळिकु परवाईला आन्तरेब केळड नंतर अवकाश सिक्काग सेवेमड बोलो राजयोग सीखना हो तो ब्रम्हा कुमारियोंके पास जाओ नीव जनरीगे हेडी नोडी राजयोगा कलिबेकाद्रे नीव ब्रम्हा कुमारियरा हत्तिरा होगबे आगे चलकर तुम्हारा नाम बाला हो जाएगा मुंदे बंदो निम्महे सरू प्रसिद्धी आगो दीदे मेजोरिटी आएंगे अभी तो थोड़े भगाने का नाम भी बहुत दे मुंदे मेजोरिटी जना हेच्चिन संखेली इद्ञान केडली के बरोरी दारे अनेकर ना ओडसकोंड होगी दरू अन्तनू वंदू ग्लानी इदे क्रिष्णने भगाय अरे भगानी कीतो कोई बात नहीं भत्तियल्ली बर्दिदरे क्रिष्णा तन्न मुरलिया नाद दीन्दा अनेकर ना ओडसकोंड होगती दा बाबैड तरे यारो यारन्नो इल्ली ओडसकोंडो होगो दिला टीचर कब पढ़ाने के लिए भगाते है क्या सर्विस करने वालों को तो बहोत विचार सागर मन्थन करना है और बहोत बहाद्धूर बननना है शिक्षण कोड़ो दक्कागे शिक्ष करू एनादरु विद्यार्थि गड़न्न ओडसकोंड बर्तरेनू इल्ला हागे सेवि माडु अन्था मक्कडू अनेकरीगे सेवि माडु आग ज्यान हेडू आग उपाय दिन्दा हेडबी अधर बग्ये मोदले विचार सागर मन्थन माडबी और बहोत बहाद्धूर बी पननना है मत्ते बाळा बाळा बहाद्धूर आगबी अच्छा मीटे मीटे सिक्की लदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मौर्नी रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार गुड मौर्निंग और नमस्ते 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 धार्णा के लिए मुख्यसार सभी भक्ती रूपी सीताउं को रावन की कैद से चुडाना है सकेंड में मुक्ती जीवन मुक्ती की राह दिखानी यल्ला भक्तरीगे अंद्रे भक्तरूपी सीते रन्ना रावनना बंधन दीन्दा बिडिस बेको खण दल्ली मुक्ती जीवन मुक्तिया मार्गा अवरीगे तोरिस बेको यर्ने बाप और वर्से को याद करना है देह अभीमान चोड महावीरबन सेवा करनी तंदे मत्तो आस्तियन नेनपो माडबेको देह अभीमान बिट्टो महावीरबागे सेवे माडबेको विचार सागर मन्थन कर सेवा की नई नई युक्तिया निकान्नी विचार सागर मन्थना माड़े सेवेय वसवसा उपायगणना हुड़क बेको वर्दा नथिंग नियू की युक्ती द्वार हर परिस्तिती में मोज की स्तिती का अनुभव करने वाले सदा अचल अडोल भव यावदू वसदल्ल एम्ब उपाय दिन्द प्रतिवंदू परिस्तिती यले मोजीन अनुभवा माडुवंता हा सदा अचल अडोल भव ब्राम्हन अर्थात सदा मोज की स्तिती में रहने वाले दिल में सदा स्वताह यही गीत बजता रहे वाह बाबा और वाह मेरा भाग्य ब्राम्हन जीवन अंद्रेने मोजीन जीवन ब्राम्हनरु अंदरे सदा मोजीनल्ली इरुवंतो रुदय देल्ली सदा इदे हाडो मोडी बरबेको वाह तंदे वाहननन भाग्यात दुनिया की किसी भी हल्चल वाली परिस्थिती में आश्चर्य नहीं फुल्स्टाप जगत्तिन कोलाहलदा परिस्थिती यल्लू सहा निम्मल्ली आश्चर्य बरबारतू आदरे इदू यावत्तू नडदी दे इदू यावदू वसदल्ला आयंदू तिडदू अल्लिने फुल्स्टाप हाकबी को कुछ भी हो जये लेकिन आपके लिए नथिंग्यों इप्रपंच दल्ली येने नडिली आदरे निम्म पालीगे अदू यावदू वसदल्ला कोई नई बात नहीं है अदू यावदू वसविशय अल्लवे अल्ला इतनी अंदर से अच्चल स्थित क्या क्यों में मन मुझे नई तब कहींगे अचला अडोला आत्माई यावदू वसदल्ला अंता अल्ली फुल्स्टाप हाकबी को अंताहा अचला स्थिती अंतरिक वागी निम्मल्ली इरबी को याके येनू हेगे एम्ब प्रश्णिगडल नीव सिलक बारतू आगहेडबवदू अचला अडोला आत्मरू नीवागी दिरीयन्दू श्लोगन व्रुत्ती में शुब भावना हो शुब कामना हो शुब वाइब्रेशन फैल्ते रहेगे निम्म व्रुत्तीयल्ली संकल्पदल्ली शुब भावने शुब कामने इत्तू अंत्रे निम्म मोलका शुब संकल्पगड़ शुब वाद प्रकम्पनगड़ो ना को कडेगो हरडता इर्तवे अनमोल ज्यान रत्ना दादियों की पुरानी डैरे से मदल नेदू तुम्हे दैवी गुणों की धारणा करनी है धैर्यवत गुण की धारणा भी निश्चे से होती है साक्षीपन की अवस्था में रहना है इस धारणा से परमात्म आपे ही हजार कदम आगे प्रख्यात होता है बाबा कहते तुम सुक्ष्म में दो कदम नजदीक आओ तो मैं स्तूल में अनेक कदम उठा कर सामने आओंग बाब एड़तरे दैवी गुणगळ धारणे बेक। धारणे इंदा निश्चय बरतदे साक्षी स्थिती बरतदे इदारणे इंदा नेउं सूक्ष्म वागी अन्दरे मनसिन मूलका तंदेया हत्तिरा बंदरे यरड़ु हेज्जे निउं हत्तिरा बंदरे नानू स्थूल वागी अनेक हेज्जेगळ नाईटो निम्म हत्तिरा बरति नि न्यान हे स्व लक्षमे स्थित रहन स्व में स्थित रहने से परमात्मा स्वयम आगे आएगा बाबा के महा वाक्य याद कर लो जितना दैवी गुणों की धारणा करेंगे उतना एक दो को सुख देने के निमित्य बने आज देना कल लेना आज सर्वेंट बन देंगे तो कल मालिक बन राज्य करें परमात्मना महा वाक्य गडना नेन्प माड कोडें इस्टिष्टु नियू दैवी गुणगणन धारणे माड़तीरी इस्टिष्टु जनरीगे सुखा कोडतीरी अष्टे आ सुखा निमगे वापस बरत दे इवत्तु सेवकर आगी उब्बरीगे सुखा कोड़ी नाले विश्वद मालीक आगी आ सुखवन्ना वापस पड़कोडतीरी अभीतो वर्ल्ड सर्वेंट्टु न आदरे आ सुखवन्ना इगले बैस बारतु या केंद्रे इगनाउं विश्व सेवका आगी तेवे यर्णे सदा निम्मा आत्मिक स्वरूपदल्ली स्थिता आगी निम्मा रथवन्न देहवन्ना नडसरी ईदेहके नानू इन्ता स्थडदल्ली कुड़ुस्ता आइदिने, इदेहक्के उटा कुड़ुत्ती दिने, इदेहक्के मलगुस्ता आइदिने, इमुखदीन्द मातार्तिनी, अंता सदा नेन पिटकोल्ट। नोडवनु, माताडवनु, उटामाडवनु, नानु आत्मा आगि देने अन्ता तिलकोल्ट। वंदु वेले नाउं नम्म मुखदीन्द, नम्म वचन अगलिन्द, अन्यरीगे दुखकोट्टरे, नम्म स्वस्वरूपद अपमान आगि बिट्तत। नाने ननगे अपमान माडिदंते आगत दें, तो फिर स्वसम्पोणा आत्मा कहती, है जीवा आत्मा तेरे पर अफसोस है, ऐसे इंसान अत्वा प्राणी में, मैं शुद्धा आत्मा प्रवेश नहीं हूँ, स्व शुद्धा आत्मा जिस जगह है, उस जगह पर अफसोस न क्योंकि वह कभी कियों, कभी किसको दुख नहीं दे सक्ता, वंदु वेले नानु दुखा कोट्रे, ननगु दुखदा प्राप्तियाक्त दे, आद्धरिंदा सुखस्वरूप आत्मागे, सदा सुखदा अनुभवमाड, यावत्तो नियु दुखा पडबेडे, दुखा स्वशुद्धा आत्मा सुखस्वरूप आए, और ऐसा स्व निश्चे बुद्धी, तो सदैव सुख पहुचाता है, वह साक्षात मेरा स्वरूप आए, और जो अपने को स्व आत्मा निश्चे करते भी, अन्यको दुख देता है, वह तो सिर्फ कहलाने वाला पंडित है, उसका असर दूसरों पर नहीं हो सकता है, सुखस्वरूप ने नन्न मूलस्वरूप आगी दे, नानु आत्मा निश्चे या माड़कोंडू, सुखस्वरूप आगी इरबी, वंदु वेले नानु आत्मा निश्चे या माड़कोंडू, नानु सुखस्वरूप आत्मा आन नानु केवला हेडुवन्ताहा पंडीता आक्तिनी विनहा अनुभवा माडुवन्ताहा अनुभवद मोर्ती आगोदिला नानु केवला पंडीतर तर न्यान हेडता होद्रे अदर प्रभावा जनर मेले आगोदिला Acha, Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti